रोबोट सास रवी आफिस चला जाता है और अपने दोस्त से कहता है यार बीवी ने मा को शहर बुलाने के जिद्ध कर रखिये अब सोच रहा हूं कि आफिस से दूर जाकर कहीं कोई घर ले लो किराये में अब दो कमरे का मकान तो पास में महेंगा ही पड़ेगा ना पर यार गाउं की लड़कियों को शहर शादी करके लाओ तो यही दिक्कत होती है वो लोग समझी नहीं पाती कि शहर की जिंदगी कितनी मुश्किल है सबकी अपनी अपने परशानी है अब मेरे वाली को देख लो वहां के आपरेशन के लिए दो हफ़तों के लिए लेकर आया था बीवी ने तो इतना हंगामा किया कि मा को एक हफ़ते में ही वापस भेजना पड़ गया सोच रहों की मा को फोन करूं और कहूं कि आजाओ क्या पता सास की चिक-चिक सुनकर वो भी मा को गाउं भेज दे आगर औरते तो औरते ही होती है न किसे सास के साथ रहना पसंद होगा बात आई गई हो जाती है रादा रवी के पीछे एक बार फिर पर जाती है वो दोसुतस वाली है न हाँ क्यों क्या हो गया उसे उसकी सास कलाने वाली है बड़ी खुश थी कि वो अब दिन बर बच्चे को सास के पास रखकर घुमा फिरा करेगी लेकिन हमारी तो किसमत ही फूती है हमारी सास कब आएगी कि ये सुख हम भी ले सके ये को मैं मा से बात कर लेता हूँ लेकिन मा हमेशा के लिए क्यासे आएगी कोई और तरकेप सोचो न एक काम करो न मुझे गाउन छोड़ दो मैं चली जाती हूँ कम से कम सास का सुख तो दिख लूगी लेकिन ऐसा कहा हुआ कि कोई सास बभू एक साथ सुख से रहे रवी तो जानता दसब लेकिन करता क्या पर कहते हैं न पती का दिमाग है चल लेगा तो सही एक आईडिया आया है क्यों न मैं मा की शकल सुरत का एक रॉबोट ला कर देनू जो रादा के साथ बिलकुल सास वाला व्यवार करे मज़ा ही आ जाएगा न मा को लाने के जंजट ना सास बहु की किच-किच राद को स्विच आफ करके अल्मारी में पैक बस फिर क्या था अगले दिन जैसे ही घर की घंटी बच्टी है और रादा दर्वाजा खुलती है साथ में खड़ा होता है रवी और साथ में होती है रवी की मा यानि की रादा की सास माजी मुझे तो मेरी आँख पर विश्वास नहीं हो रहा कितना अच्छा सप्राइज है आए माँ आए मुझे भी अच्छा लग रहा है मैं भी खुश हूँ मैं भी खुश हूँ मैं भी खुश हूँ दरसल रोबोट सास की बैटरी डीली होने की कारेट वो एक वाक्य को रैपिट करने लगती है माजी इतनी खुश है कि बहर बहर दार आए जा रही है कि खुश है मैं भी पानी लाती हूँ राधा पानी लाने चाती है कि पीछे से रवी सास की बैटरी टाइट करतेता है और ओरडर का प्रोग्रामिंग आन करतेता है पानी लाओ चाए लाओ खाना लाओ मेरे बाल ज़ाड़ो मेरे कपड़े धो मेरी चपल कहा है लेकर आओ अरे ठीक है माजी सब ला रही हूँ मैं जानती हूँ रवी आपको प्रोग्रामिंग करके लाये न कि आप मुझे तंग कर दे और मैं आपको जाने को बोल दू नहीं माजी इस बार मैंने भी कमर कस रखी है अरे प्रोग्रामिंग कैसे लेंग्विज यूज कर लियो मा का ये रोबर्ट थोड़ी ना है जो मैं प्रोग्रामिंग करूँगा अरे मजा करें हूँ मैं तो मा होती है मैं जानती हूँ राधा सास की साथ खुश रहती है उनके साथ बाते करती हुम नहीं जाती और आसपास की लोगों से मिलवाती लेकिन एक दिन अरे कभी तुम लोगों को लड़के नहीं देखा इतनी तो तू तू मैमे मा बेटी में भी हो जाती है लेकिन तेरी सास तो बिलकुल ताना नहीं दीती अरे ना मानना दो चार ओडर अपने आप खीक हो जाएंगी तब ही देखेगा असली रंग कौन सा तेरे बुलाने पर आई है बेटे के बोलने पर आई होगी बढ़िया बात तो सही है लेकिन यार कोई बात नहीं ना सास लड़ाई करे भी तो कोई परिशानी नहीं है कितना खयाल पी तरक्ती है ये तो है लेकिन तेरी सास तो बिलकुल नहीं लड़ती ये क्या से खैल मुझे क्या पड़ोसन तो चली जाती है लेकिन राधा के मन में सवाल छोड़ जाती है कि ये सास सास है भी कि नहीं रात में राधा रवी से कहती है मैंना माजी के पैर दबा कराती हूं अरे लेकिन वो तो मैंना अलग कर दिया है क्या क्या कैसे कहा ने ने मेरा मतलब कहा कभी मा का पैर गाउं में रहा करता था तो मैंने खाट कर मतलब मा को शहर ले आये ना ओ, ओके-ओके, रवी चेन के सांस लेता है कि चलो, कुछ तो बहाना मिला, लेकिन कब तक? रवी रोज मा के पैर दबाने के बहानी रोबर्ट को कमरे में ले आता और डिस्मेंटल करके रखती था एक रोज मैं आज माजी की कोई बात नहीं मानूगी देखती हूँ कैसे नहीं लड़ती अरे ऐसी भी सास किस काम की जो खटर पटर ना करे सास का डिमांड मोड आउन होता है खाना दे दो पानी दे दो नाशता चाहिए लाई माजी मैं न देने वाली खाना पानी लेकिन समय बीटता जाता है दुपैर और फिर शाँ और फिर रात बहु सास को कुछ नहीं देती लेकिन रॉबर्ट सास कुछ नहीं कहती रात को जब रवी घर आता है राता रो रही होती है अरे क्या हो गया तुमारी माने मुझे से लड़ाई की खुब खरी खुटी सुनाई मैंने तो आज सुबर से काना भी नहीं खाया है रवी समझ जाता है कि राता जूट बोल रही है क्योंकि खरी खुटी वाली प्रोग्रामिंग तो उस देखी ही नहीं थी मैं मा से बात करता हूँ तुम परिशान मत हो रवी रोबोट मा को लेकर कमरे में चला जाता है वो से डिस्मेंटल करके रखी रह होता है कि राता चल कर देखती हूँ मा जी कहीं रवी को मेरे खिलाब भड़का तो नहीं रही है वो जैसे ही कमरे के अंदर जाती है डर जाती है सास के पूर्जे पूर्जे अलग थे रवी ये क्या है ये मा रोबोट थी तुमने इसा क्यों किया रवी कुछ नहीं रहता मैंने जितना अपने दोस्तों से सुना था कि शादे के बाद वैसे तो सब ठीक रहता है लेकिन जब मा और बीवी लड़ते हैं तो पती का बुरा हाल कर देता है और मैंना सुकून से रहना चाहता था बस इसलिए कि इसलिए वादा है